Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Anupam Rasayan India Limited की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। साथ में कंपनी की ओर से फर्स्ट इंटरिम डिविडेंड 50 पैसे पर इक्विटी शेयर का भी डिक्लेयर कर दिया गया। इसका रिकॉर्ड डेट रखा गया है 20 नवंबर का। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। पहले गाइस हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे। नंबर जो है अगर देखा जाए तो quarter ended, half year ended दोनों रिजल्ट्स और नंबर मिलियंस में है। इनकम है 395.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 398.7 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 383 करोड़ का इनकम है, जो कि इस बार का इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है अराउंड 3 करोड़ के आसपास, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। बट एक्सपेंसेस है गाइस three hundred thirty sorry three hundred twenty four point nine crore का, पिछले क्वार्टर में 321.4 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 315.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर के एक्सपेंसेस भी बहुत ज़्यादा डाउन इंक्रीज हुआ है, जबकि इनकम उतना ज़्यादा नहीं हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के भी एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा है। और देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट जो है डाउन देखने को मिला है। और यहाँ पे डाउन इसलिए हुआ क्योंकि एक्सपेंसेस ज़्यादा हुआ और इनकम गिरावट है, जो कि 70.6 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 77 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 67 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 48.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 52 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 47.8 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस अगर देखा जाए तो कंपनी का ईपीएस है गाइस 3.77 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में भी, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए तो एवरेज है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम और प्रॉफिट दोनों में डिक्रीज किया, बट ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। अगर हम इसके स्टैंडर्ड ऑन रिजल्ट्स को कवर करें, कंपनी का इनकम है इस बार का 320.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 298 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 308.6 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में अगर देखा जाए तो इंक्रीज किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर की भी इनकम में इंक्रीज किया, बट स्टैंडर्ड की क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में डाउन था। अगर हम यहाँ पे स्टैंड एक्सपेंस की बात करें 264 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 244.7 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 250.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, बट ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण प्रॉफिट में फॉल है जो कि 56 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 53 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 57.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। यह एक्सपेंस और नेट प्रॉफिट है 38.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 34.8 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 41 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। ईपीएस 3.59 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है।
तो ओवरऑल एवरेज रिजल्ट पेश है, क्योंकि स्टैंड अलोन की ईयर ऑन ईयर की इनकम प्रॉफिट में डाउन है, लेकिन सॉरी ईयर इनकम में तेजी लेकिन प्रॉफिट डाउन के एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ है। बट कंसोलिडेटेड में ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट और इनकम में डाउन, इसलिए कंपनी एवरेज रिजल्ट पेश किया है। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।